स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। और इस समय मैं आपको NCERT और SCERT की छः से बारह तक की किताबें पढ़ा रहा हूँ और मैंने जियोग्राफी और हिस्ट्री की क्लासेस शुरू कर दी हैं। कुछ लेसन जियोग्राफी में भी आपके कंप्लीट हो चुके हैं, कुछ लेसन हिस्ट्री में भी। तो आज हम लोग क्लास सिक्स हिस्ट्री प्राचीन इतिहास का चैप्टर फाइव पढ़ेंगे। और चैप्टर फाइव है हमारा छठी शताब्दी ईसा पूर्व भारत का धार्मिक आंदोलन, और बेसिकली इसमें हम लोग जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में पढ़ेंगे। ओके, तो एक क्लास सिक्स SCERT किताब का क्लास सिक्स चैप्टर फाइव है। ओके, NCERT में आपको नहीं मिलेगा SCERT। ओके, SCERT की किताबें मैंने कहा था छः से आठ यानी छः सात आठ की हम लोग SCERT की किताब पढ़ेंगे। नाइन से ट्वेल्व यानी नौ से बारह तक की जो किताबें होंगी वो NCERT की होंगी, और उसके छः सात आठ उसके पहले जो है वो आपको SCERT की पढ़नी पड़ेगी क्योंकि ये इम्पोर्टेंट है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं छठी शताब्दी ईसा पूर्व भारत का धार्मिक आंदोलन अर्थात जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। पाठ पाँच, छठी शताब्दी ईसा पूर्व का भारत धार्मिक आंदोलन या भारतीय धार्मिक आंदोलन। चलिए हम लोग इसको पढ़ते हैं। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में छोटे छोटे जनपद बड़े राज बनने की होड़ में संघर्ष करते रहते थे। इससे प्रजा अपने को असुरक्षित महसूस करने लगी थी। पुराने समय में जन के लोग एक दूसरे की मदद एवं आपसी भरोसा करते थे, आपस में भरोसा करते थे। ऐसी बातें अब समाप्त हो चली थी। अब ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाने के लालच में लोग एक दूसरे से झूठ बोलने लगे थे, एक दूसरे को ठगने में धोखा देने लगे थे। तो यहाँ पर एक बात की गई है जन। ये जन मैंने आपको बताया था जन क्या होता है। जैसे कई कुल मिल करके, कुल मतलब परिवार, कई परिवार या कुल मिल मिल करके एक ग्राम का निर्माण करते हैं, और कई ग्राम मिलकर एक विश्व का निर्माण करते हैं, कई विश्व मिलकर एक जन का निर्माण करते थे। ओके, और जन के जो प्रमुख होते थे उनको राजा बोलते थे या जनरक्षक बोलते थे। ये मैंने आपको पिछले चैप्टर में पढ़ाया था। तो उसी जन की बात की जा रही। तो प्रारंभ में जो जन थे आपस में मिलजुल कर रहते थे, ईमानदारी से एक दूसरे के साथ बातें करते थे। लेकिन छठी शताब्दी ईसा पूर्व में ये लोग भ्रष्ट होने लगे, एक दूसरे से झूठ बोलने लगे, पैसे के लालच में, पैसे कमाने के लालच में एक दूसरे को धोखा देने लगे, ठगने लगे। और जो राजा हैं वो भी अब युद्ध में उलझ गए, दूसरे राज्यों को हड़पने लगे और अपने राज्य को बढ़ाने के लिए दूसरे राज्यों पर अधिकार करने लगे। तो इससे क्या हुआ कि ये जो आम जनता थी, प्रजा थी, ये अपने आप को असुरक्षित महसूस करने लगी कि मतलब हमेशा संदेह बना रहता था कि अभी कोई दूसरा राज्य आकर के हम पर आक्रमण कर देगा, तो प्रजा जो थी वो असुरक्षित महसूस करने लगी। वैदिक काल के अंत तक धार्मिक क्रियाकलाप धीरे धीरे कठोर एवं खर्चीले होते गए। अब यज्ञों में पशुओं की बलि भी दी जाने लगी थी। ओके, देखिए यज्ञ में पहले पशुओं की बलि नहीं दी जाती थी, अब क्या होने लगा, अब धार्मिक क्रियाकलाप बढ़ने लगे और कठोर होते चले गए, खर्चीले मतलब बहुत ज़्यादा पैसा उसमें लगने लगा, पशुओं की बलि भी दी जाने लगी, चमत्कार और ढोंग ढकोसला का बोलबाला हो गया। ओके, पहले सारी चीज़ें नहीं थी, यानी कि अब धर्म में धीरे धीरे क्या आने लगी, बुराइयाँ, चमत्कार, ढोंग ढकोसला का बोलबाला था। वेदों की संस्कृत भाषा, वेदों की जो संस्कृत भाषा थी वो जन सामान्य के समझ में नहीं आती थी, जो आम लोग थे वो समझ ही नहीं पाते थे। वर्ण व्यवस्था धीरे धीरे जात व्यवस्था का रूप ले चुकी थी। ओके जी, जो जिस जात में पैदा होता था वो उसी का जा, उसी जात का हो जाता था। यानी कि जो वर्ण व्यवस्था थी पहले क्या था, व्यवसाय के आधार पर, यानी कि अगर एक पिता के चार बेटे हैं तो अगर कोई पढ़ता लिखता है, मैंने बताया था, तो वो ब्राह्मण कहलाता था, कोई सेवा करता था तो उसको शूद्र कहा जाता था, कोई लड़ाई करता था, युद्ध करता था उसको क्षत्रिय, कोई व्यापार करता था तो उसको वैश्य कहा जाता था। मतलब व्यापार के आधार पर, व्यवसाय के आधार पर, उनके कामों के आधार पर उनके जाति का नाम रखा जाता था। एक ही पिता के चार बेटे चार अलग-अलग जाति के हो सकते थे। लेकिन अब क्या हो गया कि जो शूद्र है उसका बेटा शूद्र ही रहेगा, जो ब्राह्मण है उसका बेटा ब्राह्मण ही रहेगा। मतलब जो जिस जात में पैदा होगा वो उसी जात का हो जाएगा। तो वही यहाँ पर कहा गया है कि अब जो वर्ण व्यवस्था थी अब कठोर जात व्यवस्था का रूप ले चुकी थी। ओके, पुरोहितों के द्वारा पूरे समाज को ऊंची तथा नीची जात में विभाजित कर दिया गया। ओके, जो पुरोहित होते थे, धर्म के पुजारी, ओके, अक्सर ये ब्राह्मण ही होते थे और धर्म के पुजारी ये यही डिसाइड करते थे कि कौन नीची जात का है, कौन उच्च जाति का है। इन कारणों से समाज में पूर्णतः असंतुलन की स्थिति आ गई। मतलब एक तरफ निम्न जाति उत्पन्न हो गया, एक तरफ सवर्ण जाति या उच्च जाति, तो असंतुलन की स्थिति में आ गई जाति व्यवस्था पूरी। ऐसी बदलती परिस्थितियों में लोगों के विचारों में बड़े-बड़े बदलाव आ रहे थे। अब लोग विचार करने लगे, सोचने की क्षमता उनकी बढ़ने लगी। ओके, धर्म के बारे में सोचने लगे, ईश्वर के बारे में जानने की कोशिश करने लगे। सभी के मन में तरह-तरह के सवाल उठ रहे थे। ओके, चलिए देख लेते हैं यहाँ पर कौन-कौन से सवाल उठ रहे थे, तब फिर हम इसको पढ़ाते हैं आगे। देखिए, अब सवाल उठ रहे थे कि यज्ञ क्यों करना चाहिए, क्या चढ़ावा चढ़ाने से मोक्ष प्राप्त होता है? सब लोग अपने मन में सवाल करने लगे, एक दूसरे से बात करने लगे कि भाई यज्ञ क्यों करना चाहिए, यज्ञ करने से क्या फ़ायदा है, भगवान को जो हम चढ़ावा चढ़ाते हैं उससे क्या लाभ मिलता है, क्या मोक्ष उससे मिल जाता है, उससे हमारा हमें स्वर्ग मिलेगा? ये सब सवाल आने लगे। क्या वास्तव में सब कुछ पूर्व निश्चित है, प्री डिसाइडेड है? मतलब मतलब जैसे कहते हैं आजकल लोग ना कि लिखा था तो ऐसा हो गया, तो वही लोग सोचने लगे कि क्या सब कुछ पूर्व निश्चित है तथा ईश्वर ने तय किया है, क्या अपनी स्थिति बदली नहीं जा सकती? सब लोग सोचने लगे कि अगर ईश्वर ने डिसाइड कर दिया है, निर्णय दे दिया है, पूर्व सब कुछ निश्चित है, तो क्या हम लोग उसको बदल नहीं सकते? ऐसा क्या है जो कभी नहीं मरता? ये सब सवाल उठने लगे। मरने के बाद क्या होता है आदमी का? क्या तपस्या करने से तपस्वी अमर हो जाते हैं? भाई तपस्या कोई करता है तो क्यों करता है, क्या उससे वो अमर हो जाता है? तो ये सारे सवाल लोगों के मन में उठने लगे। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको ये भी बता दूँ, इम्पॉर्टेंट रहता है, जो घेरे में रहता है अक्सर वो इम्पॉर्टेंट रहता है। सिंधु घाटी के बाद छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जाकर पुनः नगरों का विकास हुआ। इससे पहले की संस्कृतियाँ ग्रामीण संस्कृतियाँ थी। इस इसे इतिहास में द्वितीय नगरीकरण के नाम से जाना जाता है। ओके, तो ये बता रहा है कि एक तो नगरीकरण कब हुआ था? जब सिंधु घाटी सभ्यता का काल था, हड़प्पा सभ्यता के समय नगर बसे थे भारत में, और फिर बीच में ग्रामीण सभ्यता आ गई, आर्य वैदिक काल आ गया, जिसे आर्य काल कहते हैं, वैदिक काल कहते हैं, वैदिक संस्कृति का उद्भव हुआ, तो ग्रामीण सभ्यता थी, यानी नगरों का विनाश हो गया। फिर धीरे धीरे छठी शताब्दी ईसा पूर्व में नगरों का विनाश, वो सॉरी विकास होने लगा। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में नगरों का फिर से विकास हुआ, तो इसको इतिहास में द्वितीय नगरीकरण कहते हैं, क्योंकि प्रथम नगरीकरण सिंधु घाटी सभ्यता ही था। तो अब ये सब सारे जो सवाल मन में लोगों के आने लगे कि मरने के बाद क्या होता है, क्या तपस्या करने से तपस्वी अमर हो जाते हैं, क्या ईश्वर ने सब कुछ पहले से डिसाइड कर रखा है, सारे सवाल आने लगे। तो क्या हुआ, इन जिज्ञासाओं के लिए कई लोग जंगल में आश्रय बनाकर रहने लगे। इन जिज्ञासाओं के लिए मतलब इनको जानने के लिए, इनका उत्तर प्राप्त करने के लिए, ये जो सवाल मन में आ रहे थे इन सभी का उत्तर प्राप्त करने के लिए क्या करने लगे लोग, आश्रम में रहने लगे। जंगल में आश्रम यानी कुटिया बना लेते थे, वहीं पर रहते थे। उन आश्रमों में वो तरह तरह के प्रश्नों पर चिंतन मनन करते थे। जो प्रश्न उनके मन में उठते थे उन्हीं पर वो चिंतन मनन करते थे कि आखिर क्या है हकीकत, सच्चाई क्या है। वहाँ आने वाले लोगों से वे चर्चा करते थे, अपने पास बैठाकर दूसरों को सिखाते भी थे, जो खुद सीखते थे। जो आश्रम में जाते थे वहाँ पर कुछ सीखते थे, विचार करते थे, तो जब कोई दूसरा उनके पास जाता था तो उसको वही बात वो सिखाते भी थे। जो लोग आश्रमों में रहते थे वे ऋषि मुनि कहलाते थे। ओके, तो उनको क्या कहा जाने लगा, ऋषि मुनि। मतलब अब ये ईश्वर को जानने का प्रयास करने लगे कि उनसे कैसे मिला जा सकता है आध्यात्मिक रूप से, ये सारी चीज़ें करने लगे। तो इन लोग को कहा गया ऋषि मुनि। और ये अपनी बातें आम लोगों तक पहुंचाते थे कि ईश्वर को ऐसे प्राप्त किया जा सकता है, मोक्ष की प्राप्ति ऐसे हो सकती है। इन ऋषियों ने मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में चिंतन कर बताया। ओके, सोच विचार करके बताया। चिंतन कर मतलब ध्यान किया। अब क्या था हकीकत वो तो हम भी लोग नहीं जानते हैं, लेकिन इन ऋषियों ने मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में चिंतन करके बताया बताया कि मृत्यु के बाद क्या होता है। देखिए, इन्होंने बताया कि आत्मा या ब्रह्म कभी भी नष्ट नहीं होते। ओके, आत्मा या ब्रह्म कभी भी नष्ट नहीं होते। आत्मा ही बार बार जन्म लेती है। कठोर तपस्या के द्वारा ही इसका ज्ञान होता है। आप कठोर तपस्या करेंगे तभी आप आत्मा के बारे में जान पाएंगे। आत्मा जब ब्रह्म से मिलती है तब मानव को संसार के कष्टों से मुक्ति मिलती है। ओके, आत्मा जब ब्रह्म से मिलती है, अर्थात जब आदमी की मृत्यु होती है तभी आत्मा ब्रह्म से मिलेगी। तो जब आदमी की मृत्यु होती है और आत्मा ब्रह्म से मिलती है तो संसार के कष्टों से मुक्ति मिलती है। सही बात है, अगर हम देखें तो भाई, अगर आपको बहुत ज़्यादा कष्ट होता है ना तो क्या कहते हैं कि इससे अच्छा है मर ही जाऊं। तो जब मर जाते हैं, कोई व्यक्ति मर जाता है तो क्या होता है, सारे कष्ट उसके दूर हो जाते हैं। तो वही यहाँ पर कहा जा रहा है कि जब आत्मा ब्रह्म से मिल जाती है तब मनुष्य के संसार के सारे कष्टों को, सारे कष्टों से मुक्ति मिल जाती है मनुष्य को। ओके, आत्मा का ज्ञान ही परम ज्ञान है। अगर आपने आत्मा का ज्ञान प्राप्त कर लिया, आत्मा को जान लिया, तो सबसे बड़ी उपलब्धि आप, आपने हासिल कर ली। यही यहाँ पर बताया जा रहा है कि आत्मा का ज्ञान ही परम ज्ञान है। ऋषियों के यह विचार उपनिषदों में मिलते हैं। उपनिषद का मतलब होता है पास में बैठना। ओके, यहाँ पर दिया है उपनिषद का मतलब पास में बैठना। तो उनमें से छांदोग्य उपनिषद की एक कहानी आगे पढ़िए। ये छांदोग्य उपनिषद में एक कहानी दी गई है, उसी को आगे पढ़ाया गया है। तो देखिए कहानी, चलिए मैं पढ़ देता हूँ, दो मिनट लगेगा, लेकिन अगर क्या कहानी पढ़ा जाए, चलिए देखते हैं। फ़िलहाल जब लाइन बाय लाइन पढ़ ही रहे हैं तो चलिए कहानी को भी पढ़ लेते हैं। ये कहानी जो है छांदोग्य उपनिषद में दी गई है। ओके, अब देखिए यहाँ पर कहानी में देखिए, शानक कपिया, शानक कपिया ये नाम है। ओके, और अभिप्रातिन नामक दो ऋषि जंगल में रहकर वायु देवता की पूजा करते थे। तो इसको पहले आप ध्यान दीजिए, शानक कपिया और अभिप्रातिन ये दो ऋषि थे और जंगल में पूजा करते थे वायु देवता की। किस देवता की? वायु देवता की। एक दिन क्या हुआ, एक दिन दोनों ऋषि भोजन कर रहे थे। ये देखिए, ये और ये दोनों ऋषि भोजन कर रहे थे, तो वहाँ एक ब्रह्मचारी आया। ये ब्रह्मचारी है, उसने ऋषियों से थोड़ा भोजन मांगा, कहा मुझे भी दे दो खाने के लिए। अब ये दोनों कहने लगे, नहीं बालक, हम तुम्हें भोजन नहीं दे सकते। तो जब दोनों ऋषियों ने कहा कि हम भोजन नहीं दे सकते, तो ये जो ब्राह्मण आया था भिक्षा मांगने, भोजन मांगने, ये कहने लगा कृपया आप बताएं कि आप किस देवता की पूजा करते हैं। प्रश्न पूछने लगा। अब ये सब कहने लगे वायु देवता की। ये दोनों ब्राह्मणों ने कहा कि हम वायु देवता की पूजा करते हैं जो जीवन वायु अथवा प्राण प्रदान करता है, यानी कि जो हवा देता है, वायु देता है, उसी देवता की हम लोग पूजा करते हैं। अब फिर ब्राह्मण ने कहा, अरे तब तो आपको पता होगा कि यह जीवन वायु अथवा प्राण पूरे ब्रह्मांड में व्याप्त है। इस ब्राह्मण ने कहा, ये जो ब्राह्मण है अकेला वाला, इसने इन दोनों ब्राह्मणों यानी ऋषियों से कहा कि तब तो आपको पता ही होगा कि ये जो प्राण वायु है, जीवन वायु है, ये तो पूरे ब्रह्मांड में विद्यमान है। ऋषि मुनियों ने कहा हाँ हाँ हमें सब पता है, और इसी से सब कुछ अचल है, चल है, दृश्य है, अदृश्य, मतलब सब कुछ वायु ही है। इसने समझाया, जो अकेला ब्राह्मण आया था मांगने, उसने समझाया। तो इन लोगों ने कहा, दोनों ने, हाँ हाँ हमें सब कुछ पता है, हमें मत सिखाओ, चलो। तो फिर इस वाले ब्राह्मण ने कहा जो अकेला था, इसने कहा तो मान्यवर कृपया बताएं कि आप किसको भोग लगाते हैं। तो इन्होंने दोनों ब्राह्मणों ने कहा जीवन वायु अर्थात प्राण को, प्राण को ही भोग लगाते हैं, उसी को हम लोग भोजन देते हैं, हमारे अंदर प्राण है। इन दोनों ने कहा कि हमारे अंदर प्राणवायु है, उसी को हम लोग भोग लगाते हैं, उसी को खाना देते हैं, भोजन देते हैं। तो फिर इस ब्राह्मण ने कहा जो मांगने आया था, यह कहने लगा कि यदि ब्रह्मांड में प्राण विद्यमान है यानी वायु है, तो मुझ में भी है, क्योंकि मैं भी ब्रह्मांड का हिस्सा हूँ, है कि नहीं। अब ये दोनों ब्राह्मण समझ गए, कहने लगे हाँ हाँ क्यों नहीं, क्यों नहीं, आप भी ब्रह्मांड का हिस्सा हैं। फिर यहाँ देखिए, ये ऊपर वाला पॉइंट देखिए, ये वाला, वन मिनट, यही प्राण मुझ में है, मुझे भिक्षा न देकर क्या आप अपने वायु देवता को अपमान नहीं कर रहे हैं, कहने लगा। फिर इन सबको समझ में आया, ये देखिए, इस प्रकार ऋषि मुनियों को वास्तविक ज्ञान प्राप्त हुआ और वे अपने अज्ञान पर शर्मिंदा हुए। उन्होंने ब्रह्मचारी के साथ भोजन किया, यानी तीनों ने मिलकर भोजन किया। तो कैसे उसने समझा दिया कि अगर आप अपने जीवन वायु यानी प्राणवायु को भोग लगा रहे हैं और ये भी कह रहे हैं कि ये जो प्राणवायु है पूरे ब्रह्मांड में है, तो मैं भी तो ब्रह्मांड का हिस्सा हूँ, यानी मुझ में भी विद्यमान है। और अगर आप मुझे भोजन नहीं करा रहे हैं, मुझे भोग नहीं लगा रहे हैं, तो इसका मतलब आप अपने प्राण देवता का, वायु देवता का अपमान कर रहे हैं। ब्राह्मणों को समझ में आ गया कि बिल्कुल सही कह रहा है। तो फिर तीनों ने मिलकर भोजन किया। ऋषि मुनियों के अलावा फिर यहाँ पर कुछ है, ऋषि मुनियों के अलावा कुछ और लोग भी ज्ञान की खोज में लगे रहते थे, जो एक स्थान पर नहीं रहते थे। कई राजा भी इन ऋषियों की तरह चिंतन में आगे आए थे। ओके, कई राजा भी तपस्या करने गए थे, तो अभी बताएगा आगे। वे घर त्याग कर गांव-गांव, जंगल-जंगल, शहर-शहर घूमते थे। ऐसे लोगों में महावीर और गौतम बुद्ध बहुत प्रसिद्ध हैं। तो अब हम लोग को इन्हीं के बारे में पढ़ना है, महावीर और गौतम बुद्ध के बारे में। महावीर, इनका एक और नाम था वर्धमान। ओके, ये देखिए आप यहाँ पर महावीर जी। चलिए पढ़ते हैं लाइन बाय लाइन, तब समझेंगे कुछ हम लोग। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर या महापुरुष थे, यानी जैन धर्म के ये संस्थापक नहीं थे। ओके, महा कोई पूछे कि महावीर जैन धर्म के संस्थापक थे, बिल्कुल नहीं, ये चौबीसवें तीर्थंकर थे। ओके, संस्थापक की तो बहुत दूर बात है, पहले दूसरे तीसरे चौथे नहीं थे, चौबीसवें नंबर के तीर्थंकर थे, मतलब चौबीसवें पुरुष थे जिन्होंने जैन धर्म का प्रचार प्रसार बहुत ज़्यादा किया। तो ये चौ-, चौबीसवें नंबर के थे। ओके, चौबीसवें तीर्थंकर या महापुरुष थे। इनके बचपन का नाम वर्धमान था, बचपन में इनको लोग वर्धमान कहते थे। इनका जन्म एक राज परिवार में, अब ये सारी चीज़ें फैक्ट है, यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि ये किस नंबर के तीर्थंकर थे, तो चौबीसवें तीर्थंकर थे। ओके, इनके बचपन का नाम वर्धमान था। इनका जन्म एक राज परिवार में, राज परिवार में यानी राजा के घर में, वैशाली, वर्तमान बिहार राज्य में स्थित है वैशाली, उसी के निकट 540 ईसा पूर्व में इनका जन्म हुआ था। तो इनका जन्म कब हुआ था? वैशाली में 540 ईसा पूर्व, यानी कि ईसा मसीह के जन्म के चार सौ, सॉरी, पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व ही इनका जन्म हो गया था। 540 ईसा पूर्व, ध्यान रखना है, 540 ईसा पूर्व वर्तमान बिहार के वैशाली में इनका जन्म हुआ था। सत्य और शांति की खोज में, सत्य और शांति की खोज में इन्होंने कठोर तप करने का मार्ग अपनाया। 30 वर्ष की अवस्था में, यह भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया, 30 वर्ष की अवस्था में इन्होंने घर छोड़ दिया और कठिन तपस्या करने लगे। अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर लेने के कारण वे महावीर और जिन कहलाए। यानी जब इन, इनको ज्ञान प्राप्ति हो गई तो इनको क्या कहा गया? इनको जिन कहा गया। जिन, ये देखिए जिन, और जिन का मतलब होता है विजेता, जिन का मतलब विजेता। तो जब इनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई तो इनको दो चीज़ें कहा गया, एक तो जिन और एक महावीर। इनका नाम महावीर हो गया और जिन कहा जाने लगा। जिन मतलब विजेता, यानी इन्होंने अपने इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ली।
स्वयं ज्ञान प्राप्त, वन मिनट, स्वयं ज्ञान प्राप्त करने के बाद दूसरों की भलाई के लिए इन्होंने अपने सिद्धांतों का प्रचार प्राकृत भाषा में किया। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि महावीर स्वामी ने अपने सिद्धांतों का प्रचार प्रसार किस भाषा में किया, तो प्राकृत भाषा में किया, जो उस समय आम लोगों की बोलचाल भाषा थी। ओके, उस समय आम लोग ये भाषा बोलते थे। आम लोग मतलब आम जनता, साधारण जनता। महावीर स्वामी के अनुसार मनुष्य का सबसे बड़ा लक्ष्य जन्म मरण के चक्कर से मुक्त होकर कैवल्य प्राप्त करना है। कैवल्य मतलब मोक्ष। तो महावीर कैवल्य का मतलब मोक्ष बताते थे। ओके, महावीर ने मोक्ष के लिए एक शब्द का प्रयोग किया, कैवल्य जिसको बोलते हैं। कैवल्य का मतलब मोक्ष होता है। और अभी जब आप बुद्ध धर्म पढ़ेंगे, बौद्ध धर्म पढ़ेंगे, तो उसमें मोक्ष के लिए एक और शब्द आता है जिसको निर्वाण कहते हैं। अभी तो यहाँ मोक्ष के लिए कैवल्य शब्द आया है। अब यहाँ पर एक चीज़ ये देखिए, बहुत बढ़िया चीज़ दी हुई है, इसको जान लीजिए। ऋषभदेव जैन धर्म के ऋषभदेव जैन धर्म के संस्थापक थे। मैंने बताया कि महावीर स्वामी नहीं थे जैन धर्म के संस्थापक, ऋषभदेव थे। ओके, ऋषभदेव जैन धर्म के संस्थापक थे एवं प्रथम तीर्थंकर थे। इन्होंने ही जैन धर्म की स्थापना की थी। और महावीर स्वामी ये चौबीसवें तीर्थंकर थे। जीवन के विकास के लिए उन्होंने मन, वचन और क्रम से शुद्ध रहकर तीन बातों को मानने पर विशेष बल दिया। कहा महावीर स्वामी ने कि अगर आप अपने जीवन का विकास करना चाहते हैं तो सबसे पहले मन, वचन और क्रम से अपने आप को शुद्ध कीजिए और तीन बातों को अपने जीवन में उतारिए। वो तीन बातें कौन-कौन सी थी? सही बातों में विश्वास कीजिए। ओके, इन्होंने कहा सही बातों में विश्वास कीजिए पहला, मतलब अफवाहों में मत बिलीव कीजिए, उसमें मत विश्वास रखिए, दूसरों के बहकावे में मत आइए, अपने दिमाग का, दिल का इस्तेमाल करें, सही बातों में विश्वास करें। फिर है सही बातों को ठीक से समझना। ओके, कभी-कभी होता है कि हम हड़बड़ी में आधी अधूरी बात समझ लेते हैं, उस बात को पूरा नहीं जान पाते, तो इन्होंने कहा सही बातों को ठीक से समझना। फिर है उचित कर्म। ओके, यानी पॉजिटिव वर्क करें आप, अच्छे काम करें, उचित कर्म करें जो कि लोगों की भलाई के लिए हो, दूसरों को नुकसान ना हो। जैन धर्म में इन्हें त्रिरत्न कहा गया, तीन रत्न कहा गया। ओके, तो ये भी छठी क्लास लेवल के लिए है, लेकिन आप लोग अभी ये पढ़ रहे हैं, फिर जब आगे बड़ी क्लासेस में जाएंगे तो उसमें थोड़ा सा और ज़्यादा दिया रहेगा। और मैं जल्द ही इसकी रेगुलर क्लास भी लेकर आऊँगा, मतलब जैन धर्म और जो भी प्राचीन इतिहास है, मॉडर्न इतिहास है, आधुनिक इतिहास, सब कुछ डिटेल से समझाऊंगा। फिलहाल अभी जो क्लास सिक्स में है मैं वही पढ़ा रहा हूँ। तो इन्हीं तीन पॉइंट को जैन धर्म में त्रिरत्न कहा गया। ओके, महावीर स्वामी ने अच्छे व्यवहार व आचरण के लिए पांच महाव्रतों का पालन करने के लिए कहा। इन्होंने पांच महाव्रत भी बताए, कहा कि व्यक्ति को अपने जीवन में इन पांच महाव्रतों का पालन करना चाहिए। अब देखिए कौन-कौन से हैं। पहला है जीवों को न मारना, सत्य बोलना यानी सच बोलना, चोरी न करना, अनुचित धन न जुटाना, इंद्रियों को वश में रखना। ओके, ये इन्होंने पांच पॉइंट बताए कि अपने जीवन में इनको उतारिए, तभी आपका जीवन सफल होगा, आपको कैवल्य की प्राप्ति होगी। महावीर स्वामी के कैवल्य के लगभग दो शताब्दियों बाद जैन धर्म दो संप्रदायों में बट गया, श्वेतांबर यानी सफ़ेद वस्त्र धारण करने वाले और दिगंबर यानी निर्वस्त्र रहने वाले। तो जब महावीर को मोक्ष की प्राप्ति हुई उसके लगभग 200 साल बाद, ओके, दो शताब्दियों बाद मतलब 200 साल बाद जैन धर्म दो भागों में बट गया। ओके, एक लोग थे श्वेतांबर, श्वेत मतलब सफ़ेद, अंबर मतलब कपड़ा, जो सफ़ेद कपड़ा धारण करते थे उनको श्वेतांबर कहा गया, और एक थे दिगंबर जो बिना वस्त्र के रहते थे। ओके, तो यहाँ पर एक श्वेतांबर की यहाँ पर देखिए फ़ोटो भी दी हुई है, ये श्वेतांबर है। फिर है यहाँ पर एक और धर्म है, उस समय इसी के आसपास विकसित हुआ था, ये है महात्मा बुद्ध का धर्म, बौद्ध धर्म। ओके, तो गौतम बुद्ध को महात्मा बुद्ध के नाम से भी जाना जाता है। महात्मा बुद्ध बौद्ध धर्म के संस्थापक थे, ये बहुत बड़ी बात है। जो महात्मा बुद्ध थे ये बौद्ध धर्म के संस्थापक थे, जबकि जो महावीर स्वामी थे वो जैन धर्म के संस्थापक नहीं थे, वो उसके चौबीसवें नंबर के प्रतिनिधि थे, यानी महापुरुष थे, चौबीसवें तीर्थंकर थे। जबकि ये जो गौतम बुद्ध हैं ये बौद्ध धर्म के खुद संस्थापक हैं। ओके, इनका जन्म कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व नेपाल में हुआ था, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व, और उनका जन्म पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व। इनका जन्म कहाँ हुआ था? नेपाल में कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी नामक गांव में। नेपाल में कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी नामक ग्राम में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। कब? पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। जबकि हमने बताया महावीर स्वामी का जन्म पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व वैशाली में हुआ था, जो कि बिहार में स्थित है। तो ये दोनों को कंपेयर करते हुए पढ़ते चलिए। फिर है उनके पिता शुद्धोधन शाक गणराज के राजा थे। ओके, तो ये भी राज राज वाले परिवार में पैदा हुए थे, मतलब राजकीय परिवार में पैदा हुए थे। ये जो जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे महावीर स्वामी और बौद्ध धर्म के जो संस्थापक है महात्मा बुद्ध, ये दोनों राजा के परिवार में पैदा हुए थे। ऐसा नहीं था कि गरीब के परिवार में पैदा हुए हैं। ओके, इनके पिताजी राजा ही थे। तो देखिए महात्मा बुद्ध के पिता शुद्धोधन, इनके पिता का क्या नाम था? शुद्धोधन। ये शाक्य गणराज के राजा थे, शाक्य गणराज। ओके, महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ, महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ और महावीर स्वामी के बचपन का नाम मैंने बताया था वर्धमान। तो ये सारी चीज़ें साथ साथ में याद करते। अब यहाँ पर गौतम बुद्ध से संबंधित एक कहानी है, इसको भी हम लोग पढ़ लेते हैं। एक बार जब सिद्धार्थ अपने रथ पर बैठकर, सिद्धार्थ मतलब गौतम बुद्ध, उस समय बचपन में उनका नाम सिद्धार्थ था। तो एक बार सिद्धार्थ अपने रथ पर बैठकर घूमने जा रहे थे। रास्ते में एक वृद्ध को देखकर अपने सारथी से उसके बारे में पूछने लगे। पूछने, इनका जो साथी था उसका नाम था चन्ना, कहीं कहीं चनम्मा लिखा होता है या चन्ना। ओके, तो इन्होंने कहा चन्ना यह कौन है, इसके बाल सफ़ेद हैं, यह कमज़ोर दिखाई देता है, इसके शरीर पर झुर्रियाँ हैं। अर्थात एक वृद्ध आदमी को इन्होंने देखा तो पूछने लगे सिद्धार्थ कि चन्ना बताओ यार ये कौन है, इसके बाल सफ़ेद हो गए हैं, बहुत कमज़ोर दुर्बल दिखाई दे रहा है और इसके चेहरे पर झुर्रियाँ हैं, एकदम शरीर पूरा इसका सिकुड़ गया है। तो चन्ना ने बताया यह एक वृद्ध है, अधिक आयु होने की वजह से यह ऐसा हो गया है, हर प्राणी एक न एक दिन ऐसा वृद्ध होता है। तो सिद्धार्थ ने पूछा क्या मैं भी ऐसा हो जाऊंगा? चन्ना ने कहा जी हाँ बिल्कुल, आप भी एक दिन ऐसे हो जाएंगे। आगे बढ़ने पर उनको एक और व्यक्ति दिखा, इस व्यक्ति के साथ क्या हुआ है या क्यों रो रहा है? सिद्धार्थ ने पूछा। तो चन्ना ने कहा यह बीमार है, यह दर्द के कारण रो रहा है। जीवन में हर व्यक्ति को कभी ना कभी बीमार अवश्य होना पड़ता है, मतलब हर व्यक्ति कभी ना कभी अवश्य बीमार होता है। तो सिद्धार्थ ने कहा क्या मैं भी? चन्ना ने कहा बिल्कुल जी हाँ, आप भी कभी ना कभी बीमार होंगे। फिर और आगे गए तो देखिए क्या होता है। आगे जाने पर यह लोग इस व्यक्ति को ऐसे क्यों ले जा रहे हैं, इस व्यक्ति की मृत्यु हो चुकी है। सिद्धार्थ ने पूछा कि इस व्यक्ति को ऐसे चार कंधों पर उठाकर क्यों लेकर जा रहे हैं? तो चन्ना ने बताया इस व्यक्ति की मृत्यु हो चुकी है, जो भी संसार में पैदा होता है उसकी एक ना एक दिन मृत्यु अवश्य होती है। सिद्धार्थ ने कहा क्या मेरी भी होगी? चन्ना ने कहा जी हाँ बिल्कुल, आपकी भी मृत्यु एक ना एक दिन होगी। फिर दोनों वापस लौटने लगे। वापस लौटने पर फिर उन्हें एक व्यक्ति दिखा। फिर सिद्धार्थ ने रोका, कहा रथ रोको चन्ना, रुको चन्ना, यह कौन है? यह बहुत शांत दिखाई देता है, वह एकदम अलग दिखाई देता है उन लोगों से जिन्हें मैंने अभी देखा है, उन सभी से अलग है और मंद मंद मुस्का रहा है। चन्ना बताओ ये कौन है?
तो चन्ना ने बताया, यह एक साधु है, इसने अपने जीवन के यथार्थ को समझने के लिए सारे सुखों और दुखों का त्याग कर दिया है। तो जब ये सारी चीज़ें देखी इन्होंने, अलग-अलग लोगों की अवस्थाओं को देखा, तो ये जो महात्मा बुद्ध थे यानी सिद्धार्थ थे, ये बहुत दुखी हुए। यह सब देखकर वह बहुत परेशान हो उठे, दुखी हो गए। उन्होंने अपने सारे जेवरात उतार कर अपने सारथी को दे दिए और जीवन और मृत्यु से छुटकारा पाने की बात सोचने लगे। अब वो भी सोचने लगे कि ये सब व्यर्थ है, जो सुख सुविधाएं हैं, जो जेवरात में पहने हुआ हूँ, ये सब एक छलावा है, एक दिखावा है, इसका कोई मतलब नहीं। उन्होंने अपने सारथी को सब गहने दे दिए। चन्ना, तुम यह सब लेकर वापस कपिलवस्तु लौट जाओ। और अपने बेटे राहुल, यानी कि सिद्धार्थ के बेटे का नाम क्या था, महात्मा बुद्ध के बेटे का नाम राहुल, पत्नी यशोधरा, इन दोनों को छोड़कर वे साधु वेश धारण कर जीवन के यथार्थ को समझने के लिए निकल पड़े। उन्होंने साधु का वेश धारण किया और निकल गए ज्ञान की खोज में। सच्चे ज्ञान और शांति की खोज के लिए उन्होंने काफ़ी दिनों तक कठिन तपस्या की, परंतु उनको इससे शारीरिक कष्ट ही हुआ। उन्होंने इस रास्ते को छोड़ दिया। वे बहुत दिनों बाद बिहार प्रांत के गया स्थान पर ऋषियों के साथ पहुँचे, जहां उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया। तो महात्मा बुद्ध को ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ? गया नामक स्थान पर, जो कि बिहार में है। यहाँ जब वे पीपल के वृक्ष के नीचे ध्यान लगाए बैठे थे तो उन्हें मनुष्य के दुखों का कारण और उनसे छुटकारा पाने के उपाय का ज्ञान प्राप्त हुआ। ये पीपल के नीचे जब ये ज्ञान प्राप्त कर किए तो इनको पता चला कि आखिर ये जो मनुष्य का दुख है, मनुष्य को दुख होता है, क्यों होता है और उससे कैसे निपटा जा सकता है। ओके, इनको इसका ज्ञान प्राप्त हो गया कि दुखों का कारण क्या है और दुखों से हमें छुटकारा कैसे मिलेगा। और वे बुद्ध अर्थात जागा हुआ कहलाए। बुद्ध का मतलब क्या होता है? जागा हुआ, अर्थात ये जाग गए, इनका दिल और दिमाग मस्तिष्क जाग गया, इनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई। ओके, फिर देखिए यहाँ पर ज्ञान प्राप्ति के पश्चात महात्मा बुद्ध ने सर्वप्रथम अपना उपदेश सारनाथ उत्तर प्रदेश में दिया। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है और कई बार पूछा गया है कि महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया? तो सारनाथ में दिया। ओके, अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया, जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है, वाराणसी में। उत्तर प्रदेश का एक ज़िला है वाराणसी, वहीं पर स्थित है सारनाथ।
उन्होंने मध्यम मार्ग यानी बीच का रास्ता अपनाने की शिक्षा दी, जिसका अर्थ होता है ना तो विलासता और ना तो अधिक कठोर तप। महात्मा बुद्ध ने कहा ना तो आप बहुत ज़्यादा कठोर तप कीजिए, ना तो बहुत ज़्यादा सुख सुविधा वाली ज़िंदगी बिताइए, बीच का रास्ता अपनाइए। ओके, महात्मा बुद्ध ने चार आर्य सत्य को माना है। इन्होंने चार आर्य सत्य बताए हैं। जैसे उन्होंने महावीर स्वामी ने त्रिरत्न बताए थे, पांच महाव्रत बताए थे, ऐसे ये भी बताते हैं कुछ पॉइंट। इन्होंने बताया कि चार आर्य सत्य हैं, मतलब ये सत्य हैं। क्या सत्य है? दुख है। दुख है, ये बात सत्य है। दुख का कारण भी है, दुख दूर करने का उपाय भी है, और दुखों के दूर करने का उपाय अष्टांगिक मार्ग है। ओके, तो इन्होंने पहले तो ये बताया कि चार आर सत्य है, मतलब ये होता ही होता जीवन में। इन्होंने कहा कि दुख है और दुख का कारण भी है, दुख दूर करने का उपाय भी है, और दुखों को दूर करने का जो इन्होंने उपाय बताया वही अष्टांगिक मार्ग कहलाता है। ओके, तो अब हम लोग देखते हैं अष्टांगिक मार्ग कौन-कौन से हैं। जैसे महावीर स्वामी ने पांच महाव्रत बताए थे, वैसे इन्होंने अष्टांगिक मार्ग बताए। आठ बिंदु इन्होंने बताए हैं कि प्रत्येक व्यक्ति को जीवन में इन बिंदुओं का पालन करना चाहिए तो उसके दुख दूर हो सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए ये आठ मार्ग बताए गए हैं। दुख, अगर आप दुखों से छुटकारा पाना चाहते हैं तो ये आठ उपाय हैं। ओके, इन्हीं का पालन करना होगा। तो इनको हम लोग थोड़ा सा बाद में पढ़ते हैं, पहले एक कहानी है ऊपर देखते हैं कौन सी कहानी है, इसको हम लोग पढ़ लेते हैं। ओके, क्योंकि मैंने कहा लाइन बाय लाइन पढ़ाना है, पढ़ना भी है तो लाइन बाय लाइन ही पढ़ेंगे। एक दिन कृष्णा गौतमी, ओके, कृष्णा गौतमी नामक स्त्री अपने मृत्यु प्राप्त पुत्र को बुद्ध के पास लेकर आई। यानी कि कृष्णा गौतमी नामक एक स्त्री थी, उसके पुत्र की मृत्यु हो गई थी, तो उसने मृत्यु प्राप्त व्यक्ति को यानी अपने पुत्र को महात्मा बुद्ध के पास ले आई। महात्मन, कृपया मेरे इस पुत्र को जीवित कर दें, यह मेरा इकलौता पुत्र है। रो नहीं, महात्मा बुद्ध ने कहा रो नहीं, मैं जैसा कहता हूँ वैसा करो। तुम मुझे उस घर से एक मुट्ठी सरसों के बीज ला कर दो जहाँ पर कभी भी किसी व्यक्ति की मृत्यु ना हुई हो, तब मैं तुम्हारे पुत्र को जीवित कर दूंगा। अब ये चली गई सरसों लाने, सरसों का बीज लाने। कुछ देर बाद कृष्णा गौतमी निराश होकर वापस बुद्ध के पास आई। हे महात्मा, मुझे कोई ऐसा घर नहीं मिला जहाँ किसी की कोई मृत्यु न हुई हो। तो महात्मा बुद्ध ने कहा, मेरे बच्चे, जो भी पैदा होता है उसकी मृत्यु अवश्य होती है। जीवन में अंततः कुछ भी नहीं है, किंतु दुख है। हमारी इच्छा की समाप्ति हमें दुखों से दूर कर, कर, कर सकती है। अगर हमें दुखों से दूर कर होना है, अपने दुखों से निपटारा पाना है, छुटकारा पाना है, तो हमें इच्छा को त्यागना होगा, तृष्णा को, ओके, लालच को त्यागना होगा। अगर हम इच्छा नहीं करेंगे तो कोई दुखी नहीं होगा। भाई हमें दुख कब होता है? जब हम इच्छा करते हैं कि काश हमारे पास एक गाड़ी हो जाए, काश एक बंगला हो, तो फिर टेंशन हो जाती है। तो इसलिए इन्होंने कहा कि अगर आप दुखों से छुटकारा पाने चाहते हैं तो इच्छा को त्याग दो। अब यहाँ पर हम लोग पढ़ लेते हैं अष्टांगिक मार्ग, जो आठ मार्ग इन्होंने बताए कि दुखों से छुटकारा पाने के आठ मार्ग हैं। सबसे पहले इन्होंने कहा जीवन को सुचारू रूप से चलाने के लिए सही सोच होना ज़रूरी है, यानी आपकी सोच अच्छी होनी चाहिए। सही बात और सही कार्य करना। दूसरा पॉइंट इन्होंने कहा सही बात करना यानी सच्ची बात बोलना और सही काम करना, पॉजिटिव वर्क करना। फिर उन्होंने कहा सत्य बोलना, ओके। फिर उन्होंने चौथा पॉइंट कहा अच्छा कार्य करना। पांचवा पॉइंट उन्होंने कहा अच्छा कार्य द्वारा जीविका अर्जित करना, ओके, यानी कि जो आप पैसा कमाते हैं वो ईमानदारी से कमाना चाहिए। फिर छठा पॉइंट है मानसिक और नैतिक उन्नति के लिए प्रयास करना, यानी अपने बुद्धि का विकास करने के लिए प्रयास करते रहना, यानी कि ज्ञान प्राप्त करना, पढ़ना, यही चीज़ समझा रहे हैं। अपने कार्य व्यवहार पर हमेशा नज़र रखना, हाँ भाई कि हम किससे किस प्रकार का व्यवहार कर रहे हैं और कैसा व्यवहार करना चाहिए, इन सारी बातों का ध्यान रखना। ज्ञान प्राप्ति के लिए ध्यान केंद्रित करना। ये आठ मार्ग इन्होंने बताए कि अगर इन सारी चीज़ों का पालन करते हैं तो आप दुखों से छुटकारा पा सकते हैं। फिर यहाँ चीज़ दिया है सरल मानवता पूर्ण नियमों में से आप किन किन बातों को अपनाते हैं, चर्चा कीजिए। तो इनमें से कौन कौन सी बातें आप अपनाते हैं वही चर्चा कीजिए, यहाँ पर कह रहा है। फिर यहाँ पर है महात्मा बुद्ध ने दुख से छुटकारा पाने को निर्वाण कहा, ओके। अगर आप दुखों से छुटकारा पा जाते हैं तो यानी कि आप क्या पा गए, निर्वाण पा गए। निर्वाण का मतलब मोक्ष होता है, ओके। उनके उपदेशों से मानव सोच में बहुत बड़ा बदलाव आया। उनके उपदेश सरल पाली भाषा में थे। तो महावीर स्वामी ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? प्राकृत भाषा में, जबकि महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश पाली भाषा में दिए। ये सब सारी चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए आपको। उन्होंने बताया कि व्यक्ति का अच्छा बुरा होना उसके व्यवहार पर निर्भर करता है, उसकी जाति पर नहीं, ओके। आपका व्यवहार कैसा है यही डिपेंड करता है इसी पर। अगर आपका व्यवहार अच्छा है तो आपके साथ अच्छा होगा, बुरा है तो बुरा होगा। महात्मा बुद्ध की मृत्यु यानी महापरिनिर्वाण, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। महात्मा बुद्ध की मृत्यु को क्या नाम दिया गया? महापरिनिर्वाण कहा गया, ओके, महापरिनिर्वाण। और इनकी मृत्यु कहाँ हुई? कुशीनगर उत्तर प्रदेश में। कुशीनगर उत्तर प्रदेश में इनको महानिर्वाण की प्राप्ति हुई।
अब यहाँ पर एक कहानी है, चलिए इस कहानी को भी हम लोग पढ़ लेते हैं। मुझे प्यास लगी है, कृपया थोड़ा पानी दे बहन, महात्मा बुद्ध के शिष्य आनंद ने प्रार्थना की। महात्मा बुद्ध का एक शिष्य था जिसका नाम आनंद था। तो उसने एक महिला से कहा, एक औरत से कहा कि बहन मुझे पानी दे दो, मुझे प्यास लगी है। तो उस औरत ने क्या कहा, क्या आपको पता नहीं है मैं एक शूद्र हूँ? उसने आश्चर्यचकित होकर पूछा। महिला ने कहा महिला ने कहा कि मैं एक शूद्र हूँ, क्या आप मेरे हाथ से पानी पी लेंगे? तो आनंद ने कहा, यानी कि जो महात्मा बुद्ध का शिष्य था, उसने कहा, मुझे यह नहीं जानना कि तुम किस परिवार से हो या तुम्हारी जात क्या है, यदि तुम्हारे पास पानी है तो कृपया मुझे पानी के लिए दे दो। आनंद ने कहा। इन घटनाओं व सदा व उनके सदाचरण से आम लोग अति प्रभावित हुए। ओके, ये जो सारी घटनाएं मैंने बताई, कहानियाँ बताई और जो महात्मा बुद्ध के उपदेश थे, इन सभी चीज़ों से लोग बहुत प्रभावित हुए, दूर दूर तक उनके अनुयायी हो गए, यानी उनकी बातों को मानने वाले लोग हो गए दूर दूर तक। 2000 वर्ष बीत जाने के बाद भी महावीर स्वामी और महात्मा बुद्ध के विचारों का अनुकरण आज भी हो रहा है। आज भी बहुत सारे देशों में, खासकर जो दक्षिण पूर्वी देश हैं जितने भी, चाहे इंडोनेशिया की बात करें, चाइना की बात करें, कंबोडिया की बात करें, वियतनाम की बात करें, मलेशिया की बात करें, थाईलैंड की बात करें, तो यहाँ सब बौद्ध धर्म बहुत ज़्यादा फैला हुआ है। ओके, भारत में भी बौद्ध धर्म, जैन धर्म को काफ़ी मान्यता है। तो सोचो यदि वे कहते यदि वे कहते कुछ और करते कुछ, तो क्या उनके ज़्यादा अनुयायी होते? भाई उन्होंने जो कहा उन्होंने स्वयं वो किया भी। अगर वे, अब सोचिए, अगर वे कहते कुछ और और करते कुछ और, तो क्या हम लोग उनके बातों पर विश्वास करते, उनके सिद्धांतों को मानते? बिल्कुल नहीं मानते। इसलिए उन्होंने करके दिखाया और तभी आज देखिए, आज भी वो लोग अमर हैं। महावीर स्वामी, महात्मा बुद्ध, आज भी उनका नाम हो रहा है। उन्होंने करके दिखाया कि घर संसार को छोड़कर ही ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है, ऐसा उन्होंने कहा। फिर देखिए, महात्मा बुद्ध के निर्वाण के कुछ शताब्दियों बाद बौद्ध धर्म दो संप्रदायों में बट गया, हीनयान और महायान। ओके, तो जैसे जब महावीर स्वामी को मोक्ष की प्राप्ति हुई थी, कैवल्य की प्राप्ति हुई थी, तो उसके बाद 200 वर्ष बाद, दो शताब्दियों बाद क्या हुआ था कि महावीर का जो धर्म था, जैन धर्म, वो दो वर्गों में बट गया था, दिगंबर और श्वेतांबर। तो ऐसे जब महात्मा बुद्ध को निर्वाण प्राप्त हुआ, यानी मोक्ष प्राप्त हुआ, उसके बाद कुछ शताब्दियों बाद बौद्ध धर्म भी दो भागों में बट गया, एक हीनयान और एक महायान। ओके, फिर यहाँ पर कुछ दिया है और भी जानिए। तो देखिए, भारत की अहिंसावादी छवि इन्हीं के कारण हुई, इन्हीं धर्मों के आने से शाकाहारी संस्कृति को बढ़ावा मिला। ओके, अब ये जो धर्म थे ये अहिंसा पर बल देते थे, मतलब किसी की हत्या नहीं करनी चाहिए, चाहे वो पशु हो या आदमी, कुछ भी हो, जानवर की हत्या नहीं करनी चाहिए। इसलिए हम कह सकते हैं कि शाकाहारी को बल मिला, शाकाहारी संस्कृति को। ओके, ये धर्म लोकतांत्रिक एवं उदार थे। संगठित धर्म पर जोर बढ़ने लगा, जिसके कारण इन धर्मों का प्रचार दूर दूर तक बढ़ा। संचार साधनों का अभाव होते हुए भी विदेश नागरिकों ने, विदेशी नागरिकों ने इन धर्मों को अपनाया और जैसे चीन व दक्षिणी पूर्वी एशिया, मैंने अभी आपको बताया कि चीन और दक्षिणी पूर्वी एशिया के देशों में ये जो धर्म है काफ़ी प्रचलित है। इनके संघों में महिलाओं के प्रवेश के साथ साथ उन्हें ऊंचा स्थान दिया गया। ओके, महिलाएं भी प्रवेश कर सकती थी। बुद्ध के पूर्व जन्म से संबंधित जातक कहानियों से ने नीति और धर्म को सरल भाव से लोगों तक पहुंचाया। राष्ट्रध्वज के मध्य में बना चक्र बौद्ध प्रतीक धर्म चक्र परिवर्तन है। ओके, तो राष्ट्र आप आपने देखा अपना तिरंगा, उसमें एक चक्र बना हुआ है, उसमें कुछ तीलियां ऐसे ऐसे लगी हैं, तो वो क्या है? वो बौद्ध प्रतीक है। ओके, धर्म चक्र परिवर्तन है, उसी को वहाँ पर एक्सेप्ट किया गया है। अब इसके बाद ये जो आपके प्रश्न हैं, अभ्यास हैं, बाकी अब कुछ यहाँ बचा नहीं इस चैप्टर में। तो उम्मीद करता हूँ ये चैप्टर आप आपको काफ़ी पसंद आया होगा। और माइक थोड़ी सी फंस रही बीच बीच में, तो हो सकता है आपको कहीं कुछ छूट गया होगा, लेकिन मेरे ख्याल से नहीं छूटा होगा। तो अगर वीडियो आपको पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।